What's going on?
Hi guys, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों से एकदम कम बजट में बहुत ही प्यारा प्यारा डीआईवाई बना करके शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए, मेरे किचन में से एक टुकड़ा ये बचा है, किचन में जो काम चल रहा है उसमें से। तो ये सनमाइका लगा हुआ था, तो मैं सोची भाई पेंट भी नहीं करना पड़ेगा, तो मैं इस में बीच में एक चार कोन का ड्रॉ कर दी हूँ और इसी पे मैं स्केल से अब इसी के अकॉर्डिंग लंबा लंबा लाइन खींच दूँगी। और लाइन खींचने के बाद एक अच्छा सा और एकदम इजी टाइप से होता है ना, तो इजी मैं एक डिज़ाइन इस पर क्रिएट करूँगी, क्योंकि मुझे भारी ड्राइंग आता नहीं है। मैं थोड़ा बहुत ही ड्राइंग हूँ, ड्राइंग में मैं बहुत कच्ची हूँ। तो मैं सोची कि ऐसा कुछ बनाऊँ जो मेरे तरह के लोग हैं, जिनको, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे तरह कम डीआईवाई करते हैं, मतलब कम उनको ये ड्राइंग का नॉलेज है, तो उनसे भी अच्छे से बन जाए, जैसे मेरे से अच्छे से बन जाए। तो अपना मतलब मन का जो हाल होता है ना, तो उसी को मैं अपने अंदर से फील करते हुए देखी कि भाई ऐसा चीज़ बनाऊँ कि जो मुझे इजी लगे, वो मेरे दोस्तों को भी इजी लगे। तो देखिए, इस तरह से मैंने पैटर्न बनाया है ताकि बिल्कुल आसानी से मेरे से ये बन जाए, ज़्यादा हेवी मुझसे बनता नहीं है। तो देखिए, वॉल पुट्टी था ये मेरे पास, तो उसमें से मैंने इतना निकाल लिया है और इसमें मैं फेविकॉल डाल लूँगी। और इसको मतलब गूँथने से पहले थोड़ा सा हाथ में नारियल तेल लगा लीजिएगा, क्योंकि स्किन ड्राई नहीं हो। और पानी की सहायता से हल्का हल्का जैसे आटा हम लोग गूँथते हैं वैसे इसको गूँथ लेंगे। ज़्यादा पानी एक बार नहीं डालना है, नहीं तो गीला हो जाएगा। इसको जितना मढ़िएगा उतना ही ये अच्छा मुलायम हो जाएगा। और उसके बाद ये स्टिक जब बनाइएगा तो ये आराम से बन जाएगा, टूटेगा नहीं, क्योंकि इसका यही पहचान है। अगर आप अच्छे से आटा मतलब इस पुट्टी को मढ़ी नहीं है तो इसका स्टिक टूट जाएगा, मतलब उसमें रिंकल्स आ जाते हैं। और अच्छे से इसको मढ़ के बनाइएगा तो रिंकल्स नहीं आएंगे। तो देखिए, ये स्टिक मैंने बना लिया। अब मैं इस लाइन जो खींची हुई हूँ, इस लाइन के ऊपर मैं फेविकॉल लगा दूँगी और उसको इस पर चिपका दूँगी। तो ये इसमें सनमाइका लगा हुआ है ना, तो थोड़ा चिकना है, तो मुझे डर था कि कहीं छोड़ दे, इसलिए मैंने क्या किया, पहले इस पर फेविकॉल लगा दिया और उसके बाद इस पर स्टिक चिपका दिया। अगर आपके पास खाली लकड़ी हो इस तरह का, तो उस पर आप पेंट करके या वॉल पुट्टी से पहले कोट कर दीजिए, सूख जाए उसके बाद ये ऐसा डिज़ाइन क्रिएट कर सकती हैं। या आपके पास कार्डबोर्ड हो तो उससे भी बना सकती हैं। कार्डबोर्ड को थोड़ा सा पेंट कर दीजिए, कार्टून का एक टुकड़ा लीजिए, उसको पेंट कर दीजिए और उसके बाद इस पर डिज़ाइन कोई भी क्रिएट कर लीजिए। आप चाहें तो मैं बना रही हूँ वैसे डिज़ाइन, या इससे बढ़िया आप जैसा डिज़ाइन चाहें उस पर बना करके इस टाइप के लुक को दे सकती हैं। तो देखिए, मैंने जिस जिस लाइन पे फेविकॉल लगा रही हूँ ना, उस लाइन पे मैं इसको स्टिक को चिपका रही हूँ। तो ऐसे करने से ये आराम से चिपक जाएगा। फेविकॉल का जोड़ जो है, मतलब उखड़ेगा कभी नहीं, क्योंकि जब इतना मेहनत से आदमी कोई भी डीआईवाई करता है तो उसका टिकना भी तो आदमी को चाहिए मतलब टिकना भी ज़रूरी होता है। तो देखिए मैंने ये पैटर्न बना लिया है। अब मैं इसमें एक बीच में गोल मिरर रख दी हूँ और किनारे किनारे से ये छोटे वाले जो तिलक मिरर होते हैं ना, छोटे वाले पत्ता शेप में आते हैं तो मैं इनको इस पर चिपका दूँगी तो एक फ्लावर का लुक आ जाएगा। और इसमें भी मैं जितने भी लाइन है इसमें फेविकोल लगा करके इस पर मिरर चिपका दूँगी। तो पहले मैंने इसमें राउंड मिरर चिपकाया और ये बीच वाला में मैं ट्रायंगल मिरर चिपकाऊँगी तो एक ऊपर से चिपकाऊँगी और एक नीचे से चिपकाऊँगी ताकि इस पर भी एक मतलब डिज़ाइन क्रिएट हो जाए। तो देखिए इस तरह से इस पर डिज़ाइन हो गया। अब मैं लास्ट वाला में लगाऊँगी तो इसमें मैं डायमंड शेप का छोटा छोटा जो मिरर आता है वो लगा दूँगी, क्योंकि मेरे पास अभी छोटा था। आपके पास अगर बड़ा हो, ले रही हैं, ख़रीद रही हैं तो बड़ा ही लगाइए क्योंकि और भी सुंदर लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने मिरर लगा करके कंप्लीट कर लिया है। अगर आप बड़ा मिरर लगाइएगा तो और भी प्यारा लुक आएगा। तो इसको आप ऑनलाइन भी मंगा सकती हैं या आपके पास नज़दीकी कोई आर्ट एंड क्राफ्ट का दुकान हो तो वहाँ भी ये मिरर मिल जाता है आसानी से। तो देखिए इस तरह से इसका लुक आया है। आप कार्डबोर्ड भी बना सकती हैं या खाली लकड़ी हो उस पर बना सकती हैं और अपने घर को इस तरह से डेकोरेट कर सकती हैं। तो देखिए कितना कम बजट में कितना प्यारा लुक इसका आ रहा है। मैंने नहीं सोचा था कि मेरा इतना सुंदर ये लगेगा, लेकिन हाँ बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब चलिए दूसरा डी बनाते हैं। तो दूसरे डी के लिए उसी वाल पुट्टी में से बचा हुआ है और एक मेरे पास ये कॉफ़ी का बॉटल है और दो मैंने कार्टून का ये राउंड शेप में कट करके रख लिया है और ये पुट्टी जो मेरे पास बचा है ये रख देने पे हार्ड हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। तो मैं सोची कोई नया डी कर लेती हूँ और इसको भी मैं इसमें मतलब वेस्ट नहीं जाने देना है, इसको भी कंप्लीट करना है। तो इस तरह से मैंने एक पत्ता शेप का बनाया और उसमें ऊपर से थोड़ा थोड़ा लाइन खींच दिया और बीच के नीचे का जो पार्ट है उसमें पेन से गोल मार्क लगा दिया। इस तरह से पूरे को मैं बना करके इस पर डिज़ाइन क्रिएट कर ली हूँ। अब मैं इस पर फेविकोल लगा दूँगी इस कार्टून पे और इसी पे पहले मैं इस बॉटल को चिपका दूँगी। पहले मैं किसी वीडियो में इसको डेकोरेट करके इस बॉटल को शूट की थी, लेकिन ये जब बेकार हो गया बहुत दिनों के बाद तो मैं इसको फिर से नया लुक दे रही हूँ। तो अभी भी इस पर रेड वाला जो ये फ्लावर का शेप है दिख रहा है तो इस सबको ढक देना है। तो देखिए बीच में मैंने इसको चिपका दिया, किनारे किनारे से ये वाल पुट्टी से जो पत्ता बना करके मैं डिज़ाइन लगा करके रखी थी उसको चिपका दी हूँ। अब मैं यहाँ पे एक फेविकॉल का लाइन खींच दूँगी और यहाँ पे एक चिड़िया का जो मुँह होता है ना गर्दन, तो उस टाइप से मैं इसको चिपका करके यहाँ पे रेडी करूँगी। तो ये चिड़िया का मुँह हो गया और गर्दन हो गया और इस बॉटल पे ये चिपक गया। फेविकॉल लगा देने से अच्छे से चिपक जाएगा और सूखने के बाद गिरने का कोई चांस नहीं रहेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको दबा दिया है, ये हो गया। अब इसका पंख बना लेते हैं। तो इतना सारा मैं ली हूँ और इसको भी अच्छे से दबा दूँगी और दबाने के बाद इस पर थोड़ा सा फेविकोल लगा दूँगी।
और ये जो फेविकॉल लग जाएगा तो मज़बूत हो जाएगा। इसको अच्छे से पेस्ट कर देंगे फेविकॉल को और इसका पंख ऐसे करके ऐसे और इसको चिपका देंगे। तो देखिए एक तरफ़ से तो हमारा पंख बन करके रेडी हो गया। अब मैं दूसरे तरफ़ भी इसी तरह से पंख बना करके चिपकाऊँगी। थोड़ा सा इसको दबा देना है ताकि फेविकॉल अच्छे से एक बार जब पकड़ लेगा तो फिर ये छोड़ने का कोई चांस नहीं है। तो देखिए दूसरा पंख भी मैंने रेडी कर लिया है। इस पर भी मैं फेविकॉल लगा दूँगी और फेविकॉल इस पर अच्छे से लगा करके, मिला करके और इधर से अपोजिट साइड में जो इसका पंख है उसे भी मैं रेडी कर लूँगी। तो इस पर थोड़ा सा इधर ऐसे फेविकॉल लगाएँगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इधर से भी इसका पंख चिपका देंगे। तो ये हो जाएगी चिड़िया हमारी और इसको ऐसे करके ऐसे दबा देंगे तो इधर से भी चिपक जाएगा और इधर से भी। अब ये चिपक जाएगा तो इसका जो ऊपर का ढक्कन होता है ना तो इसको भी थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं। तो ढक्कन के लिए मैं इसी गोल वाले पे रख लेती हूँ फेविकॉल ताकि मुझे आसानी पड़े। और इस ढक्कन पे मैं थोड़ा सा फेविकॉल लगाऊँगी और इस पर भी डिज़ाइन बना दूँगी। आप चाहें तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इस पर ढक्कन को डेकोरेट करें, नहीं चाहें तो ढक्कन की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मेरे, मुझे लगा कि भाई ढक्कन को भी थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं तो और अच्छा लगेगा। तो एक गोल छोटा सा मैं इस पर टिकिया बना करके ढक्कन पे फेविकॉल जहाँ लगाई हूँ उसी पे इस पर लगा दूँगी और किनारे किनारे से ये छोटा सा जो ये बनाती हूँ, पत्ता मतलब जो बना रही हूँ वहीं किनारे किनारे से चिपका दूँगी। और जब चारों तरफ़ से चिपक जाएगा तो मैं फिर इस पर डिज़ाइन क्रिएट कर दूँगी। और डिज़ाइन भी कोई ऐसा मुश्किल डिज़ाइन नहीं बनाना है ताकि बनाने में मैं बहुत परेशानी हो या किसी से बने, किसी से नहीं बने, खुद मुझसे बने, नहीं बने, ये चीज़ हो जाता है ना। तो मैं क्या करूँगी, इससे नहीं हो पा रहा, थोड़ा मोटा है, चलिए इसको चम्मच से बनाएँगे तो चम्मच से ही ज़्यादा बेटर रहेगा। तो देखिए इसको ऐसे ऐसे ये लंबा इस तरह से इसमें लाइन खींचते जाएँगे और पूरे में लाइन खींच देंगे। आप चाहें तो एक पत्ते पे दो लाइन, तीन लाइन मतलब जितना उसमें जगह हो, जितना आपसे बन पाए उतना खींच दीजिए और पेन से गोल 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 किनारी आधा जो छोड़ी हुई है उस पर ऐसे ऐसे दबा दीजिए। तो देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन बन करके रेडी हो गया। तो इस तरह से हम लोग को डिज़ाइन बनाने में मेहनत भी नहीं लगा और डिज़ाइन भी अच्छे से बन गया। तो चलिए इस नाप से मैं टिकिया बना ली हूँ। अब ढक्कन का जो किनारा था मैंने जो अभी नाप कर दिखाया, अब इस पर मैं फेविकॉल लगाई हूँ, इतना सारा बना करके रखी हूँ। इसी फेविकॉल को मतलब पेस्ट करने के बाद, फेविकॉल लगाने के बाद इसको इस पर पेस्ट कर दूँगी। तो देखिए इस तरह से इसका लुक आ रहा है। अब ये बन करके तो ढक्कन रेडी हो गया हमारा। अब इसको रखेंगे साइड में सूखने के लिए और ये जो गोल मैं कट करके रखी हूँ कार्टून, इस पर भी जो थोड़ा सा फेविकॉल है इसको इस पर फैला दूँगी और फैला करके इस पर भी वो पत्ता जो छोटा छोटा होता है ना पुट्टी का, मैं बना करके इस पर किनारे किनारे चिपका दूँगी और बहुत ही प्यारा लुक आने वाला है। मैं तो पहले से ही बहुत खुश हूँ कि ये मतलब मेरे दिमाग में जो चल रहा है आइडिया, वो लगता है कि हाँ बहुत ही प्यारा बनने वाला है। पता नहीं बनेगा तो कैसा लगेगा, वो तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये कैसा बना और किस तरह से मतलब ये लग रहा है। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है ना कि कैसा बना, आप लोग बताइएगा। मुझे तो आइडिया भी नहीं है, लेकिन देखिए मैं बना ली हूँ। अब इसमें मैं स्पून्स के जो डंटी होते हैं उससे इसको धीरे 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 कट लगा दे रही हूँ ताकि इस पर डिज़ाइन बन करके रेडी हो जाए। और उस किनारे मैं इसमें पेन से ऐसे ऐसे दबा दे रही हूँ ताकि गोल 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 इसमें से उभर कर आए, ताकि पेंट करने पे ये सुंदर लगेगा। तो डिज़ाइन नहीं भी बनाइएगा तो चलेगा, लेकिन पेंट करने पे सुंदर नहीं लगेगा। तो क्यों ना हम लोग इस पर थोड़ा सा डिज़ाइन बना दें। आपको इससे बेटर डिज़ाइन आता हो तो आप बना सकती हैं, लेकिन मेरे को तो पता ही आप लोगों को ड्राइंग में मैं कच्ची हूँ, तो मैं जितना से जितना इजी खोजती हूँ उतना मतलब मेरे से होता है। अब मैं ये बीच का जो जगह छोड़ी हूँ इस पर फेविकोल लगा दी हूँ और इस पर वॉल पुट्टी लगा करके इसके ऊपर भी मैं फेविकोल लगा दी हूँ और इसको पीछे से ऐसे दबा देंगे ताकि वॉल पुट्टी और फेविकोल के मदद से इस बॉटल में ये चिपक करके रेडी हो जाए। तो इसे दबा देंगे और इसको रख देंगे साइड में सूखने के लिए। और ये पंख जो है इस पर भी थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ तो डिज़ाइन रखना ही चाहिए, क्योंकि ये तो प्लेन ही रह गया था। तो मैं पहले इस पर पेन से ऐसे ऐसे दबा दूँगी, तो एक तो ये उसमें बॉटल में चिपक जाएगा दब दबाने से, और दूसरा हमारा डिज़ाइन भी बन करके रेडी हो जाएगा गोल गोल। तो दोनों हम लोगों को फ़ायदा हो गया। तो इसमें एक गोल गोल डिज़ाइन भी हो गया और ये बॉटल पे चिपक गया, तो और भी मतलब अच्छे से इसको बॉटल को पकड़ लिया है पुट्टी। और ये डिज़ाइन बनने के बाद जब पेंट होगा तो बहुत ही प्यारा लुक आने वाला है। जो मैं कल्पना की हूँ अगर उस टाइप से बन जाए तो बड़ा ही प्यारा इसका लुक आएगा। और इसको आप कहीं भी डेकोरेट करिएगा तो बहुत सुंदर लगेगा। या आप सेंटर टेबल पर भी इसको रख सकती हैं, डाइनिंग टेबल पर भी रख सकती हैं, या शोपीस के तौर पर कहीं मतलब रख सकती हैं, या पूजा रूम में इसमें थोड़ा सा दिया जला करके रखिएगा तो भी बहुत प्यारा लगेगा। तो देखिए अब इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। इस टाइप का डिज़ाइन इसमें बन करके रेडी हो गया। तो बहुत आसानी से ये डिज़ाइन बना, इसमें डिज़ाइन बनाने में कोई मेहनत भी नहीं लगा और हमारा डिज़ाइन बन करके रेडी भी हो गया। तो देखिए ये सूख गया है। अब ये सूखने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो अब इसको मैं थोड़ा सा पेंट करूँगी, तो इसके लिए मैं ली हूँ ऑयल पेंट। ऑयल पेंट से पेंट करने पर ये होता है कि उसमें वार्निश की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऑयल पेंट से अपने आप साइन आ जाता है। लेकिन वहीं अगर दूसरा कुछ दूसरा पेंट से करिएगा, जैसे एक्रेलिक पेंट है या और सभी पेंट होते हैं ना तो उस पर वार्निश की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि साइन नहीं आता है और टिकता नहीं है। कुछ दिनों के बाद कलर धीरे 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 डैमेज हो जाता है। तो मुझे उतना वार्निश किया मतलब बहुत सारा झंझट नहीं पालना है। मैं हमेशा ये ऑयल पेंट ही यूज करती हूँ। कोई भी डी अगर पेंटिंग वाला बनाती हूँ तो उसमें मैं ऑयल पेंट करती हूँ, क्योंकि उसमें मुझे वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ती है और डस्ट पड़ा या कुछ दिनों के बाद अगर लगा कि हाँ गंदा हो गया है तो बस उसको हल्का सा कोई कॉटन क्लॉथ लीजिए, उसको भिगाइए और निचोड़ दीजिए उसमें का पानी और हल्का हल्का इसको अच्छे से पोंछ दीजिए, डस्ट निकल जाएगा। फिर हमारा जो प्रोडक्ट रहेगा वो नया का नया ही दिखेगा। तो इसलिए मैं ऑयल पेंट यूज करती हूँ। आप चाहें तो कोई भी पेंट यूज कर सकती हैं। तो देखिए इस तरह से बातों बातों में ये पेंट भी हो गया। अब ये सूखेगा, सूखने के बाद मैं इस पर दूसरा मतलब कलर लगाऊँगी ताकि इसका जो डिज़ाइन है ना वो निखर करके सामने आए, देखने में सुंदर लगे। मुझे तो अभी ही बहुत सुंदर लग रही है, लेकिन देखिए साइन भी आ गया सूखने के बाद, कितना सुंदर दिख रहा है। फिर भी थोड़ा सा इसमें अगर दूसरा हल्का कोई भी कलर लगाएँगे तो और भी अच्छा लगने लगेगा। तो चलिए इसको दूसरा कलर लगा करके भी देख लेते हैं। तो मैं इस पर गोल्डन कलर लगा रही हूँ, ये भी ऑयल पेंट है। तो इसमें ज़्यादा नहीं पेंट करना है, बस ऊपर से हल्का हल्का करना है ताकि अंदर जो डिज़ाइन बना है उसमें जो काला पेंट लगा हुआ है वो डिज़ाइन उभर के आए, दिखता रहे डिज़ाइन। तो बस हल्का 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 हल्के हाथों से इसको चारों तरफ़ ब्रश को घुमा देना है ताकि अंदर से इसका जो काला है, कालापन आता रहे और उस कालेपन में हमारा जो डिज़ाइन बना है वो दिखता रहे। तो इस तरह से इस पर हल्का हल्का कर देना है और ढक्कन पे भी हल्का हल्का कर देना है। और हल्का हल्का करने के बाद ये बहुत ही प्यारा लुक मुझे मुझे तो अभी ही बहुत प्यारा लग रहा है, लेकिन मैं इसको सजा कर दिखाऊँगी आप लोगों को। देखिए कितना प्यारा, मतलब मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लगा आप लोग बताइएगा ज़रूर मुझे। और देखिए ये मेरे पास ये बैटरी वाला जो लाइट है वहीं मैं रख के दिखा रही हूँ। इसमें आप चाहें तो पानी भर के उसमें हल्का तेल डाल के सरसों तेल दिया जला सकती हैं तो और भी अच्छा लगेगा। इसको पूजा में या डाइनिंग टेबल, सेंटर टेबल कहीं भी यूज करिएगा तो बहुत प्यारा लगेगा। और मेरा वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए, मेरे को सपोर्ट कीजिए प्लीज़, ताकि मैं आप लोगों का साथ हमेशा देती रहूँ और मुझे खुशी मिलती रहे।